हेलो एवरीवन, इस वीडियो में बात कर लेते हैं cochin shipyard लिमिटेड की। क्विकली analysis देख लेते हैं, चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो यहाँ पे आप देख रहे होगे स्टॉक जो मोमेंटम पकड़ रहा है वो एक फॉर्मेशन बना ली है स्टॉक ने, और यहाँ पे जो ब्रेकआउट लेवल होगा वो आने वाले दिनों में ये वाला देखने को मिलेगा अपन को, यहाँ तक का 1241 या 1250 के अराउंड, क्योंकि यहाँ पे अभी ये ट्रायंगल थोड़ा सही से बन नहीं रहा है, ये फॉर्मेशन थोड़ी और सही होगी अभी। तो आने वाले दिनों में जो लेवल्स रहने वाले हैं वो आपको बता देता हूँ। तो यहाँ पे आप देख रहे होंगे ये एक हर्डल का काम कर रहा है ये लेवल जो 1143 के अराउंड है, और यहाँ से रिजेक्शन पहले भी आया था, यहाँ आया था, यहाँ भी बना है, और यहाँ पे आप फिर से बन सकता है। अगर यहाँ से रिजेक्शन फिर से बनता है तो स्टॉक फिर से फॉल करेगा। सपोर्ट की बात कर लेते हैं स्टॉक में, तो आज जो बायर्स का एरिया था वो ये था, और बायर्स का एरिया ये बहुत अच्छा है, आप देख रहे होंगे अगर यहाँ पे तो यहाँ कंसिस्टेंटली इस लेवल के नीचे जा नहीं रहा है स्टॉक, और जब भी इसके नीचे जाता है तो ऊपर नहीं जा पाता है, ये तब सेलर्स का एरिया हो जाता है, फिर अभी ये बायर्स का एरिया आएगा। तो ये सही चल रहा है, यहाँ मोमेंटम छोटा ज़रूर है बट ठीक हैगा, क्योंकि यहाँ पे आप देखेंगे जैसे जैसे ट्रेंड लाइन के करीब होता है तो उतना ही सेलर्स देखने को मिलते हैं, तो इसी वजह से ये सेलर्स एरिया है। तो ये जो मोमेंटम देखने को मिलेगा जैसे ही ये स्टॉक निकलेगा इस ट्रेंड लाइन को क्रॉस करके, तो अपना जो नेक्स्ट टारगेट आने वाले दिनों में रहेगा वो 1200 का रहेगा, साइकोलॉजिकल लेवल है। और यहाँ पे आप देखोगे एकदम फ्लैट होगा, नीचे से आप सपोर्ट लेते हुए आ रहे हो तो यहाँ से ब्रेकआउट के चांसेस बनेंगे अपने, और जो ब्रेकआउट लेवल फिर अपना देखने को मिलेगा वो 1250 के एट के बाद ही देखने को मिलेगा, वो हाई हैगा। तो 1250 सस्टेन कर लेता है तो अपना जो नेक्स्ट टारगेट होगा वो ये होगा, और ये वाला जब सस्टेन कर लेगा तो नेक्स्ट टारगेट अपना निकल के आएगा यहाँ से ये वाला 1280, 1275 के अराउंड, यहाँ करीब आप मान सकते हैं। 1275 एक साइकोलॉजिकल लेवल है। तो ये सस्टेन करने के बाद फिर अपने जो आंकड़े रहेंगे वो 1300 तक के करीब जाएंगे। ऐसे ऐसे करके स्टॉक आपका ऊपर जाएगा धीरे धीरे, सडन मोमेंटम नहीं आएगा, जो भी रहेगा थोड़ा थोड़ा रहेगा। और यहाँ पे आप देखोगे कि जितना भी जो लेवल्स आएंगे यहाँ पे, क्योंकि यहाँ हर्डल ज़्यादा देखने को मिल रहा है, सेलर्स का एरिया बनते हुए नजर आ रहा है, तो जितना भी लेवल देखने को मिलेगा इसके बाद आएगा। यहाँ पे आप सिनेरियो समझ लीजिए, सिंपल है, पूरा सेलर्स का जोन है, और ये जोन इसीलिए बिगड़ता है यहाँ पे, इस जोन के अराउंड सेलर्स एरिया एक्टिव हो जाता है, तो रिवर्सल यहाँ से कंसिस्टेंटली कंसिस्टेंटली बनते ही चले जाते हैं, और फिर जैसे जैसे फिर ऊपर जाता है यहाँ से फिर रिवर्सल आ जाते हैं। तो ऑलरेडी यहाँ पे आप देखेंगे सितंबर से आज नवंबर एंड होने वाला है कुछ ही दिनों में, बट इसके लेवल को क्रॉस नहीं कर पाया है। तो हर्डल आप समझ सकते हैं कितना बड़ा आएगा, 3 महीने का हर्डल हो चुका है ये। तो जब यहाँ से बाहर निकलेगा तब कोई अच्छा मोमेंटम देखने को मिलेगा। तो ऊपर के लेवल इसीलिए मैंने बताया, सपोर्ट ऑलरेडी अच्छा है, अगर फॉल यहाँ से करता है तो सपोर्ट 1020 भी आएगा। तो ऐसे चलने वाला स्टॉक आपका। एक नज़र नतीजों पर भी डाल लेते हैं, रिसेंटली नतीजे रहे थे स्टॉक के। तो यहाँ पे आप देख रहे हो सेल्स 954 सीआर की थी इस बार की, लास्ट टाइम ये सितंबर के क्वार्टर में 683 सीआर की रही थी। एक्सपेंसेस की बात कर लें इस बार तो 759 सीआर की थी, लास्ट टाइम ये 543। तो एक्सपेंसेस ऑब्वियसली बढ़ेंगे अगर सेल्स बढ़ेंगी। ऑपरेटिंग प्रॉफिट इस बार 195 सीआर रहा था, लास्ट टाइम ये 139 सीआर, तो इजाफा काफ़ी अच्छा हुआ है। इसके बाद अदर इनकम 88 सीआर, लास्ट टाइम ये 61 सीआर, तो यहाँ पे भी सही चला है। इंटरेस्ट 9 सीआर का रहा, लास्ट टाइम ये आप देखेंगे तो ये 12 सीआर का था। इसके बाद डेप्रीशिएशन इस बार 15 था, लास्ट टाइम ये 15 सेम था। प्रॉफिट बिफोर टैक्स इस बार 258 सीआर निकल के आया, लास्ट टाइम ये 174, तो प्रॉफिट में इजाफा बहुत प्यारा हुआ है।
नेट प्रॉफिट 191 सीआर है और यहाँ पे 120 सीआर था लास्ट टाइम। तो आप देखोगे प्रॉफिट अच्छा निकल के आया। स्टिल बट आप देखेंगे कोचिन में, cochin shipyard में वो मोमेंटम देखने को मिला। नतीजे भले ही यहाँ कहीं रहे थे, थोड़ा सा मोमेंटम पकड़ा, अदरवाइज उस हिसाब से जिस हिसाब से नतीजे रहे हैं तो स्टॉक को भी हाई ब्रेक करके निकल जाना चाहिए। तो इसीलिए मैं कह रहा हूँ स्लो स्टॉक है, सडन नहीं भागेगा, स्लोली चलेगा। सेफ स्टॉक होते हैं तो स्लो स्टॉक होते हैं, तो ये स्लो स्टॉक है और ऐसे ही चलने वाला है। आप देखेंगे पहले भी कोई ज़्यादा बड़े मोमेंटम नहीं है स्टॉक में, कंसिस्टेंटली यहाँ पे देखेंगे थोड़ा थोड़ा मोमेंटम आया, फिर नीचे गया उसी लेवल्स के साथ, थोड़े थोड़े अपवर्ड मोमेंटम हमेशा बने ही रहे स्टॉक में, तो ऐसे चलने वाला है स्टॉक। तो होपफुली यहाँ मैंने सारी चीज़ें क्लियर कर दी होंगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। This is me Shubham Yadav signing off.